हाल ही में Shah Rukh Khan ने कहा कि उनकी अगली फ़िल्म Dunki एक प्रॉपर राजकुमार हिरानी फ़िल्म होगी और इस फ़िल्म में ऑडियंस को कॉमेडी के साथ इमोशंस भी देखने को मिलेंगे। इस साल नौ महीनों में shahrukh ने दो ब्लॉकबस्टर हिट फ़िल्में दी हैं, Pathaan और Jawan. अब shahrukh अपनी अगली फ़िल्म Dunki पर काम कर रहे हैं। ये फ़िल्म इसी साल 22 दिसंबर को रिलीज़ होगी। इस फ़िल्म के साथ Shah Rukh Khan पहली बार डायरेक्टर राजकुमार हिरानी के साथ काम करेंगे। हिरानी, संजू, पीके, थ्री इडियट्स और मुन्ना भाई सीरीज़ जैसी ब्लॉकबस्टर फ़िल्मों के लिए जाने जाते हैं। shahrukh ने कहा था कि Dunki एक big journey film होगी। ये उन लोगों की कहानी से प्रेरित होगी जो विदेश से अपने घर और अपने देश वापस लौटना चाहते हैं। इस फ़िल्म में आपको कॉमेडी और ड्रामा देखने को मिलेगा। ये एक ऐसी कहानी है जिसमें खूब सारे इमोशंस होंगे और ये उन लोगों पे बेस्ड है जिन्हें अपनी लाइफ में कुछ हासिल करने के बाद ये महसूस होता है कि अब हमें घर लौट जाना चाहिए। इस दौरान उनकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आएँगे और उन्हें किन मुश्किलों से गुजरना होगा, ये भी देखने को मिलेगा। बता दें कि shahrukh के अलावा तापसी पन्नू इस फ़िल्म में लीड रोल में दिखेंगी। विकी कौशल भी फ़िल्म में कैमियो रोल में दिख सकते हैं। इससे पहले shahrukh सलमान और कैटरीना की फ़िल्म टाइगर थ्री में स्पेशल अपीयरेंस में दिखेंगे। ये फ़िल्म इस साल दिवाली पर रिलीज़ होगी।